Hello everyone, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं tabita और गाइस आज के इस वीडियो में हम अपने cuet की प्रिपरेशन को आगे बढ़ाएंगे और आज के इस वीडियो में हम लोग logical एंड रीजनिंग टॉपिक को कवर करेंगे। अकेले logical एंड रीजनिंग में बहुत सारे टॉपिक आते हैं गाइस, तो आपको सीखना ज़रूरी है। डोमेन सब्जेक्ट तो आपको आना चाहिए, लेकिन उसके साथ ये आने भी ज़रूरी है क्योंकि ये स्कोरिंग है, नॉलेज पर आपके डिपेंड करते हैं। एक बार प्रैक्टिस करना मांगता है इन चीज़ों में, उसके बाद आप खुद ब खुद इन सारी चीज़ों को सीख जाओगे। तो मेरे साथ अब स्टार्ट करते हैं हम लोग logical एंड रीजनिंग के different different topic, one by one videos आएंगे। तो अब स्टार्ट करते हैं। गाइस आज की इस वीडियो में हम लोग सबसे पहले वेन डायग्राम से स्टार्ट करेंगे। वेन डायग्राम बहुत ईजी कंसेप्ट होता है। इसमें हमें इस टाइप की फिगर्स गिवन होती हैं और हमें कुछ एग्जाम्पल्स गिवन होते हैं, तो हमें जस्टिफाई करना होता है, यानी कि देखना होता है कि भाई कौन सा एग्जाम्पल इन डायग्राम से हम रिलेट कर पा रहे हैं। तो उसे मैं आपको समझाती हूँ कैसे। देखो इन्होंने बोला you have to choose from the four Venn diagram that best illustrate the relationship among three given classes और ग्रुप इन द क्वेश्चन। यानी कि इन चार डायग्राम में से हमें पता लगाना है जो बेस्ट रिलेशनशिप को फाइंड आउट कर सकता है। ए बी सी डी, थोड़ा सा मिसप्रिंट था, ये सी है एक्चुअल में। अब गाइज जैसे पहला है लैंग्वेज, हिंदी, साइंस, ठीक है। तो लैंग्वेज हिंदी तो होती है बट साइंस एक अलग सब्जेक्ट है। तो अगर आप देखो इन डायग्राम्स में तो ये कोई एक ऐसा डायग्राम है जिसके अंदर उसके दो पार्ट्स हैं। इसमें कोई एक डायग्राम है जिसका एक पार्ट है और ये अलग है। तो यहाँ पर लैंग्वेज जो है वो हिंदी तो हो सकती है बट साइंस एक अलग है। तो बी डायग्राम करेक्टली इसको जस्टिफाई कर रहा है। सी में क्या है गाइस, एक बड़ा डायग्राम मतलब एक बड़ा सर्कल है और उसके अंदर एक पार्ट है और उसका एक पार्ट अलग से हमें दिया है, यानी कि तीनों इंटर रिलेटेड है। फोर्थ में हमें क्या गिवन है, तीनों अलग अलग दे रखे हैं। तो यहाँ पर language Hindi science B justify कर रहा है। इसी तरीके से बॉय, गर्ल एंड प्लेयर। तो देखो प्लेयर बॉय भी हो सकता है और गर्ल भी, मतलब बॉय भी हो सकता है और गर्ल भी हो सकती है। तो यहाँ पर अगर हम देखें तो यानी कि ये जो डायग्राम है ये इसे करेक्टली जस्टिफाई कर रहा है, जिसके अंदर प्लेयर अगर कोई सर्कल है तो उसमें बॉय और गर्ल दोनों प्लेयर हो सकते हैं। थर्ड है गाइस कॉपर, सिल्वर, जिंक, तीनों मेटल की बात करी जा रही है और तीनों ही मेटल है बट एक दूसरे का कोई पार्ट नहीं है। तो यानी कि ये डी डायग्राम जो है ए बी सी करके हम इन तीन मेटल्स को यानी कि कॉपर, सिल्वर, जिंक को हम जस्टिफाई कर सकते हैं। फोर्थ में गाइस क्या कहता है ये, डियर, रैबिट, गोट, गोट। तो आपको पता है तीनों ही जानवरों के बारे में बात करी जा रही है यहाँ पे। तो यानी कि और तीनों एक दूसरे का ऐसा नहीं है कि कोई किसी का बच्चा है, ऐसा कुछ भी नहीं है, अलग अलग है तीनों। तो यहाँ पर यानी कि डी डायग्राम इसको जस्टिफाई कर रहा है। इसके बाद है सी, आइलैंड एंड माउंटेन। यहाँ पर भी गाइज, अ, कोई भी किसी का पार्ट नहीं है तो डी ही इसका आंसर होगा। यहाँ पर नेक्स्ट है एटम्स, एटॉम्स जिसे कहते हैं, अट-, जैसे हमारा एटम बम फटता है तो basically atoms, protons and electrons. तो अगर आपको पता हो गाइस तो एटम्स के प्रोटॉन्स भी पार्ट होता है और इलेक्ट्रॉन भी पार्ट होता है, है ना, दोनों इसके अंदर पार्ट आते हैं। तो यहाँ पर ए जो डायग्राम है वो इसको जस्टिफाई कर रहा है। इसके बाद है गाइस लिक्विड, मिल्क, वाटर। क्या है? लिक्विड, मिल्क और वाटर। तो लिक्विड मिल्क भी होता है और वाटर भी होता है, तो यहाँ पर भी ए जो है वो इसे जस्टिफाई कर रहा है। अब नेक्स्ट जो थ्री है वो आप बताना, इंजीनियर, लॉयर, डॉक्टर, इसके लिए कौन सा डायग्राम सूट करेगा? जयपुर, राजस्थान एंड हरियाणा। उसके बाद नेक्स्ट है वर्ल्ड, एशिया, इंडिया। ठीक है, तो ये तीन जो बेसिकली हैं ये आपको बताने हैं। और अब हम नेक्स्ट टॉपिक पर पढ़ते हैं। इसी तरीके का एक और एग्जाम्पल भी है जो बहुत मतलब पूछा जाता है अक्सर कि हमें तीन सर्कल दे देते हैं ये लोग, ठीक है, और उन सर्कल्स में कुछ नंबर मेंशंस कर देते हैं। तो इन नंबर में कोई एक नंबर है जो दोनों सर्कल में आएगा, कोई एक नंबर होगा जो तीनों सर्कल में आएगा। अभी जैसे यहाँ पर अगर आप देखो, एक ये सर्कल में वन टू थ्री फोर आ रहा है, तो इसमें फाइव सिक्स आ रहा है, ठीक है, और ये दो सर्कल्स के बीच में ये टू आ रहा है। तो ऐसे हमें पता लगाना होता है, क्या पता लगाना है, जैसे ये है ए सर्कल क्रिकेट का, बी सर्कल है हॉकी प्लेयर्स का एंड सी सर्कल है फुटबॉल का। क्रिकेट एक दो तीन चार लोग खेलते हैं, हॉकी कौन खेलते हैं? पाँच दो तीन छः, लेकिन दो और तीन क्रिकेट भी खेलते हैं तो हॉकी भी खेलते हैं। जबकि फुटबॉल खेलने वाले चार तीन छः सात हैं, जबकि फुटबॉल प्लस हॉकी खेलने वाला सिक्स नंबर है, और फुटबॉल प्लस आपका क्रिकेट खेलने वाला कौन सा नंबर है? चार एंड तीन है, और तीन एक ऐसा नंबर है गाइस जो तीनों सर्कल में कवर हो रहा है, राइट। अब देखो, which numeral represent the set of a person who play all the three games। तो अभी मैंने आपको बताया तीनों गेम में कौन खेलता है जो एक नंबर तीनों सर्कल में आ रहा हो, तो यहाँ पर थ्री नंबर है जो तीनों सर्कल में आ रहा है। इसके बाद है which numeral represents the set of a person who play football and hockey but not cricket. Football hockey खेलता है बट क्रिकेट नहीं खेलता, तो क्रिकेट वाला जो सर्कल है इसको तो बिल्कुल ही कट कर देंगे। तो फुटबॉल भी खेलता है और हॉकी भी खेलता है, तो बस ये सिक्स नंबर हमें दिख रहा है, तो यानी कि सिक्स इसका आंसर होगा। इसके बाद है which numeral represent the set of a person who play cricket and hockey but not football. तो फुटबॉल को हाइड कर दो और क्रिकेट खेलता है और हॉकी, तो यानी कि वो नंबर टू होगा। तो which numeral represent the set of a person who play hockey but neither cricket and not football. तो ये आपको बताना है गाइस। क्वेश्चन अगर आपको समझ आ गया कौन सा नंबर है जो ये रिप्रेजेंट करता है वो सेट ऑफ पर्सन को जो हॉकी खेलते हैं बट क्रिकेट नहीं खेलते और ना ही फुटबॉल खेलते, तो ये आप ज़रूर बताना, ठीक है। अब इसके आगे जो नया टॉपिक है वो पकड़ते हैं हम लोग। अब गाइस एक टॉपिक समझाते हैं जिसका नाम है कोडिंग एंड डी कोडिंग, जिसमें हमें बेसिकली चीज़ों की कोडिंग गिवन होगी, यानी कि उनको उन्होंने नंबर से रिप्रेजेंट कर रखा होगा और ऐसे ही हमें भी कोई वर्ड देंगे जिसे हमें नंबर में कन्वर्ट करना होगा। तो सबसे पहले तो उन्होंने किस हिसाब से नंबर दे रखे हैं, हमें वो चीज़ पता लगानी है। जैसे कि ये एक सिंपल सा क्वेश्चन है जिसमें उन्होंने बोला डी अगर फोर है, डी वैसे भी अगर आप अल्फ़ाबेट देखोगे गाइस ए बी सी डी तो फोर्थ नंबर पे आता है। उन्होंने बोला कवर अगर सिक्सटी टू है तो सिक्सटी थ्री है सॉरी, तो कवर सिक्सटी थ्री कैसे बनेगा गाइस? सी कितने नंबर पे आएगा? थ्री नंबर पे। ओ कितने नंबर पे आएगा? अगर आप काउंट करो A B C D E F G H I J K L M N O, O आ रहा है हमारा फिफ्टीन पे। तो इन्होंने इसे सॉल्व करके भी दिखा रखा है कि सी अगर थ्री है, ओ हमारा फिफ्टीन पे आ रहा है, तो वी ट्वेंटी टू पे आ रहा है, ई हमारा फाइव है और आर एटीन, तो सिक्सटी थ्री ही टोटल बन रहा है। अब हमें जो बनाना है वो बनाना है बेसिक का। तो बी आपका टू नंबर पे है, ए वन नंबर पे है, S nineteen, I nine and C is three, तो टोटल कितना आएगा थर्टी फोर, तो थर्टी फोर आंसर होगा। तो ये कोडिंग एंड डी कोडिंग का क्वेश्चन होता है जिसमें आपको बेसिकली कोड दे रखा है और आपको ऐसे ही किसी लेटर का कोड बताना है। अब यहाँ पे गाइज कैसे इन्होंने इसका दे रखा है कोड, देखो समझते हैं। ये थोड़ा सा समझने वाला क्वेश्चन है। रैशनल यहाँ पे एक वर्ड लिखा है और इन्होंने इसको कोड कैसे करा है, इन्होंने आर को आर की जगह पर रखा, ए टी को इन्होंने उलट दिया, यानी कि टी को पहले ले आए और ए को बाद में, ठीक है। और अगर हम बात करें आई ओ एन की, तो एन को ये पहले ले आए, फिर आई और ओ को एज इट इज़ रखा, आई और ओ को, फिर एल और ए को ये आगे पीछे कर दिया। अब हमें इन्होंने नंबर दिया, हाउ नेम दिया है, how would tribal be written in that code. अब ट्राइबल को हम कैसे लिखेंगे, इस तरीके से अगर हमने लिखना हो तो देखो इन्होंने आर को बिल्कुल भी चेंज नहीं किया था, यानी कि फर्स्ट लेटर बिल्कुल चेंज नहीं होगा। तो फर्स्ट लेटर अगर हमारा टी है वो टी ही रहेगा। आर आई को इन्होंने क्या करना है, हमने जैसे यहाँ पर इन्होंने चेंज किया था इंटरचेंज, तो हम भी यहाँ पे आई आर कर देंगे। आर आई था हम आगे पीछे कर देंगे जैसे इन्होंने इसमें किया था। फिर बी ए एल था, यहाँ पे आई ओ एन था, ये एन पहले ले आए थे तो हम एल पहले ले आएंगे। और इन्होंने आई ओ को एज इट इज़ रखा था तो हम बी ए को एज इट इज़ रखेंगे। अब देखो ये लेटर कहाँ बन रहा है, T I R L B A, तो T I R L B A C बन रहा है, तो यानी कि इसका आंसर क्या आएगा, सी है। ठीक है, तो इस तरीके से इस तरीके के क्वेश्चन को सॉल्व किया जाएगा। इसके बाद गाइस कुछ एक इस तरीके का क्वेश्चन भी आ जाता है जिसमें Delhi is coded as seven three five four one. ठीक है, दिल्ली को इन्होंने कोड कर दिया सेवन थ्री फाइव फोर वन, यानी कि हर एक लेटर को इन्होंने क्या दे दिया, नंबर्स दे दिए। इसी तरीके से कैलकाटा को इन्होंने, कैलकाटा को क्या नंबर दिया, eight two five eight nine six six two.
एट टू नाइन सिक्स, क्योंकि फाइव एल के लिए यूज़ किया गया है तो उन्होंने वो नहीं लिखा। अब इन्होंने हमसे बोला कैलीकट आप कोट करो, तो आप बताओ, देखो सी जो है उसके लिए कौन सा नंबर यूज़ किया गया है कैलकटा में, सी के लिए एट, तो हमारा आंसर देखो सबसे पहले तो एट से स्टार्ट होने वाला है। फिर है ए के लिए क्या कोड दिया इन्होंने, ए के लिए कैलकटा में अगर ए देखें तो ए इन्होंने दिया है टू, तो हमारा आंसर टू से स्टार्ट होने वाला है, तो यानी कि आंसर क्या होगा हमारा सी। तो ये जो है ये कोडिंग एंड डी कोडिंग का है, बस थोड़ा सा दिमाग लगता है, अगर एक बार आप सीख जाओगे तो आसानी से इस टाइप के क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो। और अब नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं गाइस कुछ और अलग टाइप के क्वेश्चंस के साथ, जिसमें आपको ब्लड रिलेशन के क्वेश्चन आ जाते हैं, डायरेक्शन के क्वेश्चन आ जाते हैं, और भी बहुत सारे टॉपिक हैं उनको कवर करेंगे। बट ये कुछ ऐसे टॉपिक्स है गाइस जिन्हें एक बार पढ़ना ज़रूरी है सॉल्व करने के लिए। एक बार आप सीख जाओगे उसके बाद आप बहुत सारे क्वेश्चन आराम से सॉल्व कर सकते हो। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं गाइस, और अगर आपको फिर भी कोई क्वेरी है तो आप इंस्टाग्राम पर मुझे मैसेज कर सकते हो, आईडी है tabita massey. Thank you.